हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विजय और आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे कैसे आप किसी भी Specific Node को डिलीट कर सकते हैं डबल लिंक लिस्ट में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इससे पहले वाली वीडियो में आपको ये बताया था कि कैसे आप किसी भी Specific Node को स्टार्टिंग और एंड में डिलीट कर सकते हैं। आज की वीडियो में आपको ये बताऊंगा कैसे किसी भी स्पेसिफिक लोकेशन की नोड को कैसे डिलीट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए, मैं यहाँ पर एक वैल्यू ले लूँगा यूज़र से, ठीक है। इसको मैं वैल्यू में सेव कराऊंगा, जैसे सी उसने दिया तो मैं सी नोड को मुझे डिलीट कराना है। अब देखिए, सी नोड को डिलीट करने से पहले मुझे इसको फाइंड आउट करना पड़ेगा, वो तो काफ़ी सिंपल है। उसके बाद जो लॉजिक लगेगा वो थोड़ा सा डिफरेंट होगा, क्योंकि यहाँ पर हमें क्या करना पड़ेगा, देखिए जो आप नोड डिलीट कर रहे हैं उससे पहली वाली नोड में आपको पहुँचना होगा और इसका जो लिंक है वो चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। मतलब यहाँ पर देखिए बी अभी किसका एड्रेस स्टोर करके रखा है, इसने सी का, मतलब 310 स्टोर करके रख रखा है। तो हम लोग यहाँ पर क्या करवाएंगे, 310 की जगह यहाँ कराएंगे 500, जो कि आपका डी का एड्रेस है, ठीक है। और डी ने डी के प्रीवियस ने किसका एड्रेस स्टोर कर रखा है, सी का एड्रेस। तो यहाँ पर सी का एड्रेस ना करवाते हुए बी का एड्रेस स्टोर कराएंगे, तो यहाँ 210 करवाएंगे, ताकि हमारा जो कनेक्शन है यहाँ से यहाँ बन सके और दूसरा जो कनेक्शन है वो यहाँ से यहाँ बन सके, ठीक है। और ये जो हमारी नोड है Specific Node, ये डिलीट हो सके, ये रिमूव हो सके, ठीक है। तो ये हमें टास्क परफॉर्म करवाना है। तो देखिए सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, एक मैं यहाँ पर टेम्परेरी वेरिएबल ले लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर एक टेम्परेरी वेरिएबल ले लूँगा जिसको मैं नेम दूंगा टेम्प, जो कि क्या करेगा, हेड की वैल्यू लेगा। और यहाँ पर मैं अभी जनरल केस मान के चल रहा हूँ, हमारी जो लिंक लिस्ट है उसमें 4-5 नोड हैं और हमें पर्टिकुलर नोड को डिलीट करें जो कि सेंटर पे लाई करती है। बाकी जितने भी केसेस होंगे वो हम विजुअल स्टूडियो कोड में कंसीडर करके चलेंगे। एक ही नोड है, दो नोड हैं, लास्ट वाली नोड है, ठीक है, Specific Node बीच वाली नोड है, वो सारी केस हम लेके चलेंगे, ठीक हो गया। तो उसका सारा डिटेल कोर्स, डिटेल कोड जो होगा वो आपको विजुअल स्टूडियो कोड में मिलेगा। अभी लॉजिक समझते हैं। देखिए सबसे पहले हेड की वैल्यू टेम्प में डाल दी, फिर मुझे क्या करना है, टेम्प को मूव कराना पड़ेगा। क्यों कराना पड़ेगा मूव, ताकि मैं यहाँ पर जो मेरे को वेरिएबल दिया है, वैल्यू दी है, उसको मैं फाइंड आउट करा सकूँ। तो वो काफ़ी सिंपल, आपको पता है हम लोग क्या करेंगे, सिंपल एक वाइल का लूप लगा लेंगे और यहाँ पर लिखेंगे temp dot data not equal to हो जाए वैल्यू के, ठीक है। जब तक वैल्यू के इक्वल नहीं होता इसका डाटा तब तक हम ये लूप चलाएंगे। और उसमें क्या करेंगे, एक पीटीआर ले लेंगे, एक और यहाँ पर पॉइंटर ले लेंगे जो कि क्या करेगा, हमारे टेम्प की वैल्यू को स्टोर करके रखेगा और फिर हम टेम्प की वैल्यू को इंक्रीमेंट कर देंगे, ठीक है। Temp is equal to n reference, n reference मतलब नेक्स्ट रेफरेंस। तो यहाँ पर देखिए स्टार्टिंग में टेम्प यहाँ पर पॉइंट आउट करेगा, फिर यहाँ पर कंडीशन होगी टेम्प का डाटा, टेम्प का डाटा क्या है, a not equal to value, true है कंडीशन, ट्रू होगी तो P T R is equal to temp, मतलब पी टी आर भी हमारे स्टार्टिंग में पॉइंट आउट करने लगेगा और फिर टेम्प की वैल्यू को इंक्रीमेंट कर देंगे, तो टेम्प की वैल्यू आपकी इंक्रीमेंट हो जाएगी, टेम्प की वैल्यू पहुंच जाएगी यहाँ पर, ठीक है, इसको पॉइंट आउट करने लगेगी। फिर क्या होगा, फिर से कंडीशन चेक होगी, temp data is not equal to value, ये कंडीशन फिर से ट्रू हो जाएगी तो पी टी आर आपका फिर से चेंज हो जाएगा, टेम्प हो जाएगा। फिर क्या होगा, फिर टेम्प की वैल्यू इंक्रीमेंट हो जाएगी, टेम्प इसको पॉइंट आउट करने का, टेम्प इसको पॉइंट आउट करने लगेगा, ठीक है।
तो यहाँ पर कंडीशन क्या होगी, टेम्प का data is not equal to value, condition क्या होती है, फॉल्स हो जाएगी। तो इस केस में अगर आप देखें तो जब कंडीशन फॉल्स हो रही तो उस केस में टेम्प हमारा जो हमने वैल्यू दी है वहाँ पहुँच जा रहा है और पीटीआर उससे पहले पहुँच जा रहा है, क्योंकि यहाँ पर मुझे एक पॉइंटर चाहिए ताकि मैं यहाँ पर क्या कर सकूँ, ये जो पीटीआर है जिसको पॉइंट आउट कर रहा है उसका एड्रेस मैं चेंज करा सकूँ उसके नेक्स्ट का एड्रेस। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहला स्टेप क्या होना चाहिए, सबसे पहले आपका स्टेप ये होना चाहिए कि आप क्या करें, बी के नेक्स्ट को अपडेट करें, ठीक है, बी के नेक्स्ट को क्या करें, अपडेट करें। तो बी का नेक्स्ट क्या है, पीटीआर है, तो हम लोग क्या करेंगे, पीटीआर का जो एन रेफरेंस है उसको मुझे अपडेट करना है, वो किसके बराबर है, यहाँ पर 310 की जगह मुझे करना है 500, और 500 किसके पास है, टेम्प के रेफरेंस के पास, ठीक है, टेम्प के नेक्स्ट वाले रेफरेंस के पास है। तो यहाँ से वही ले लेंगे, टेम्प का जो एन रेफरेंस होगा उसके बराबर कर देंगे, ठीक है। और सेकंड चीज़ मुझे क्या क्या करनी है, देखिए अब हमारा क्या हो गया, अब यहाँ से 310 हट के 500 हो गया, ठीक है, ऊपर लिखा हुआ है मैंने, ठीक है, और ये लिंक यहाँ से, ये वाला लिंक यहाँ से हट गया, ठीक है, जो ये इसको पॉइंट आउट कर रहा था। सेकंड मुझे क्या करना है, यहाँ पर डी का जो प्रीवियस है वहाँ जाना है। पहले देखिए डी में कैसे पहुँचेंगे, डी में पहुँच सकते हैं हम टेम्प की मदद से, ठीक है। टेम्प हमारा किसको पॉइंट आउट कर रहा है, सी को, सी का जो नेक्स्ट है, ठीक है, सी का जो नेक्स्ट क्या है 500, 500 से हम डी में पहुँच जाएंगे। तो यहाँ पर क्या करेंगे, टेम्प का जो एन रेफरेंस है यहाँ से पहुँच गए डी में। अब डी का प्रीवियस जो है, डी का प्रीवियस क्या है, P reference dot P reference, ठीक है, ये किसके बराबर हो जाएगा, ये बराबर करना है 210 के। 210 वैल्यू कहाँ पर है, सी का जो प्रीवियस है उसके बराबर है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करेंगे, टेम्प का जो पी रेफरेंस है, ठीक है, उसके बराबर। अब देखिए डी में आप एक और वजह से एक और तरीके से जा सकते हैं, बी से भी जा सकते थे, क्योंकि अब बी की वैल्यू यहाँ पर अपडेट कर दी मैंने, पी टी आर रेफरेंस, ठीक है, पी टी आर का एन रेफरेंस क्या हो गया, अपडेट हो चुका है, मतलब अब ये 500 स्टोर करके रखा है, तो यहाँ से भी जा सकते थे आप। तो एक और लाइन लिख, लिख सकते थे आप, इसकी बजाय एक और लाइन यहाँ पर लिख सकते थे, दोनों में से एक लाइन लिख लीजिएगा, ठीक है, सिलेक्ट वन लिख लेता हूँ यहाँ पर, लाइन ऑफ कोड, ठीक है, दोनों में से कोई सा भी कर सकते हैं आप। तो यहाँ पर देखिए कैसे पहुँच सकता है, बी का नेक्स्ट मतलब पी टी आर का, पी टी आर का एन रेफरेंस से भी वहाँ पहुँच जाते, डी में पहुँच जाते, फिर उसका भी प्रीवियस रेफरेंस, ठीक है, पी रेफरेंस, इसको अपडेट करके क्या करना है, टेम्प का पी रेफरेंस करना है, ठीक है, क्या करना है, टेम्प का पी रेफरेंस, या फिर टेम्प के पी रेफरेंस के बजाय आप क्या कर सकते हैं, पी टी आर भी कर सकते हैं। पी टी आर ने भी क्या कर रखा है, 210 वैल्यू होल्ड करके रखी है, तो यहाँ पर आप पी टी आर भी कर सकते थे, पी टी आर भी कर सकते थे, ठीक हो गया, क्योंकि हम दो पॉइंटर का यूज़ कर रहे हैं यहाँ पर, तो ये आपका अपडेट हो जाता, मतलब यहाँ पर से क्या हो जाता, ये लिंक भी हट जाता है आपके। फिर हम इसको क्या करते थे, नन कर देते, तो टेम्प की वैल्यू क्या हो जाती, नन हो जाती।
ठीक हो गया। तो ये आपका कोड बन जाता कि अगर आपको किसी भी स्पेसिफिक नोड को डिलीट करना है तो कैसे कर सकते हैं। ठीक है, अब हम चलते हैं अपने विजुअल स्टूडियो कोड में, इसमें बाकी जो कंडीशंस होंगी उसको अप्लाई करते हैं।
तो यहाँ पर देखिए अब हम क्या करना है, अब हमें कोई स्पेसिफिक नोड डिलीट करनी है, तो यहाँ लिखेंगे डेफ, यहाँ लिखेंगे delete underscore specific node underscore node. ठीक है, ये क्या ले लेगा, हमारे सेल्फ की वैल्यू ले लेगा और जो नोड डिलीट करनी है वो ले लेगा, मतलब वैल्यू ले लेगा, उसको मैं एक्स नेम दे रहा हूँ। ठीक है, अब देखिए इसमें कुछ पर्टिकुलर आपके केसेस बनते हैं। सबसे पहला केस क्या है कि अगर हमारी लिंक लिस्ट एम्प्टी होती है तो उस केस में क्या करेंगे, वो तो आपको तक आपको रट गया होगा कि हम लोग क्या करेंगे, सिंपली एक मैसेज प्रिंट करा देंगे और सिंपल रिटर्न करवा देंगे। और यहाँ पर कोई भी मैसेज लिखवा सकते हैं, link list is empty can not be deleted, इस तरह का मैसेज। और यहाँ पर लिख रहा हूँ मैं if x is equal to is equal to होता है हमारा सेल्फ के हेड का डाटा के बराबर, तो उस केस में क्या करूँगा, देखिए अगर पहले ही नोड मेरे को डिलीट करनी पड़ जाती है तो उस केस में क्या होगा, मान लीजिए हमारे पास एक नोड है, ठीक है, इस एक ही नोड है इसमें, ठीक है, इसके भी दो केस बनेंगे, इसमें एक नोड होगा और इसमें मल्टीपल नोड होंगे। अगर एक ही नोड होती है, यूजर ने ए डाला, इसी को डिलीट करना है मेरे को, तो इस केस में मुझे क्या करना पड़ेगा, देखिए यहाँ पर ये नन होगा, ये नन होगा, मतलब हेड की वैल्यू किसको पॉइंट आउट करेगी, ए को पॉइंट आउट करेगी। तो यहाँ पर क्या करेंगे, मुझे हेड की वैल्यू को नन को पॉइंट आउट कराना पड़ेगा, ठीक है, अगर एक ही नोड होती है तो, क्योंकि डिलीट करना है स्पेसिफिक नोड को। अगर मान लीजिए एक से ज़्यादा होती है तो उस केस में क्या करना पड़ेगा, इस तरीके से बी है ना यहाँ पर नोड, ठीक है, और ये दो ही नोड है या दो से ज़्यादा नोड है मान लीजिए ऐसे करके, तो इस केस में क्या होगा, देखिए सबसे पहले यहाँ पर जो हेड है उसको मूव कराना पड़ेगा, क्योंकि इसको डिलीट करना है, पहली नोड को डिलीट करना है, ठीक है। तो इस केस में क्या करना पड़ेगा, मुझे हेड की वैल्यू कौन किसको पॉइंट आउट करेगी, फिर बी को पॉइंट आउट करेगी, ठीक है। और बी का जो प्रीवियस होगा, बी का जो प्रीवियस होगा वो नन को पॉइंट आउट करेगा। ये दो काम कराने हैं मेरे को। अगर सिंगल नोड होती तब भी मैंने आपको बता दिया क्या करना है, अगर मल्टीपल नोड होती तब भी क्या करना है वो बता दिया मैंने आपको। और ये कौन सा केस है कि हमें स्टार्टिंग नोड को ही डिलीट करना है, तो वाला केस है ये। तो मैं क्या करूँगा, सेल्फ डॉट हेड, जो सेल्फ डॉट हेड है उसको मूव करा लूँगा, उसको किसके बराबर कर लूँगा, self dot head dot n reference, ठीक है। अभी हेड क्या था, ए था, ए का जो एन रेफरेंस है बी है, उसके बराबर करा लूँगा सेल्फ डॉट हेड को, मतलब हेड क्या, क्या करेगा, बी की वैल्यू को स्टोर कर रखेगा, ठीक है। अब मैं दूसरी कंडीशन पे आता हूँ कि हमारे पास अगर मल्टीपल नोड होती हैं तो अब देखिए ये जो कोड लिखा है मैंने वो सिंगल नोड के लिए भी काम करेगा और मल्टीपल नोड के लिए भी। क्यों? क्योंकि यहाँ पर देखिए अगर हमारी जो लिंक लिस्ट उसमें एक ही नोड होती है, मतलब उसका जो नेक्स्ट है वो भी एम्प्टी को पॉइंट करा होता है, तो इस लाइन से क्या होगा, सेल्फ डॉट हेड, हेड की वैल्यू किसमें आ जाएगी, सेल्फ का जो हेड था मतलब ए का जो एन रेफरेंस था मतलब नन के बराबर हो जाएगी, हेड की वैल्यू क्या हो जाएगी, नन हो जाएगी। तो दोनों ही केस कवर हो रहे हैं इससे हमारे। लेकिन यहाँ पर मुझे एक और स्टेप करना पड़ेगा, अगर यहाँ पर एक और लिंक लिस्ट होगी, मतलब दो लिंक लिस्ट होंगी तो, तो बी के प्रीवियस को नन कराना पड़ेगा। तो यहाँ चेक करा लूँगा पहले कि अगर हमारा जो सेल्फ का, सेल्फ का जो हेड है इज़ नॉट नन है, तो उस केस में क्या करना पड़ेगा, देखिए मुझे क्या करना पड़ेगा, सेल्फ डॉट हेड के प्रीवियस की वैल्यू यहाँ पर नन करानी पड़ेगी, अब ऐसा क्यों करा रहे हैं, देखिए सेल्फ डॉट हेड नन कब नहीं होगा, जब एक और नोड होगी, एक और नोड होगी तो हेड किसको पॉइंट आउट करेगा, उस नोड को पॉइंट आउट करेगा, और उस नोड को कहाँ से मिलेगा, सेल्फ डॉट हेड से बी मिल जाएगा, बी का प्रीवियस किसको, नन को पॉइंट आउट करेगा। तो इससे ये काम हो जाएगा। और सिंपली हम लोग क्या कर देंगे, इसको रिटर्न कर देंगे। अगर ये केसेस भी नहीं होते हैं, मल्टीपल केसेस हैं, ठीक है, कि अगर आपका जो स्पेसिफिक नोड है वो एंड में है या फिर मिडिल में है, तो उसके लिए क्या केस होंगे। देखिए सबसे पहले एक टेम्परेरी वेरिएबल ले लिया मैंने, जो कि सेल्फ के हेड की वैल्यू ले लेगा, और फिर मुझे फाइंड आउट करना पड़ेगा कि यूज़र ने क्या वैल्यू दी है, कौन सी स्पेसिफिक वैल्यू दी है जिसको डिलीट करना है। तो मैं क्या करूँगा, टेम्प का जो डाटा होगा वो कब तक चलेगा, जब तक इक्वल टू ना हो जाए एक्स के, मतलब जो वैल्यू यूज़र ने पास किया उसके इक्वल ना हो जाए। उस केस में क्या करूँगा, एक पीटीआर ले लूँगा जो कि टेम्प की वैल्यू को स्टोर करेगा, और फिर टेम्प की वैल्यू को इंक्रीमेंट कर दूंगा, टेम्प डॉट एन रेफरेंस। और यहाँ पर हो सकता है कि यूज़र ऐसी वैल्यू डाल दे जो पूरी लिंक लिस्ट में ना हो, तो यहाँ पर टेम्प रेफ बढ़ते चलेगा, बढ़ते चले जाएगा, और लास्ट में किसको पॉइंट आउट करेगा, नन को पॉइंट आउट करने लग जाएगा। अगर ऐसा होता है तो इसका मतलब मैं समझ जाऊँगा अगर जो हमारी लिंक लिस्ट में डाटा अवेलेबल नहीं है, तो लिखूंगा नन, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, सिंपल एक प्रिंट कर दूंगा मैसेज कि लिंक लिस्ट में कोई भी डाटा नहीं है, नोड इज़ नॉट फाउंड या कैन नॉट बी डिलीटेड, और सिंपली रिटर्न कर दूंगा फिर। और अगर ऐसा होता है कि यूज़र का जो डाटा है वो फाइंड आउट हो चुका होता है, तो उस केस में देखिए क्या कर रहा हूँ मैं, मान ली मान लीजिए हमारे पास यहाँ पर डबल लिंक लिस्ट में यहाँ पर दो तीन नोड्स हैं गिवन, ठीक है, इसमें भी दो केस बनेंगे, एक क्या पता है स्पेसिफिक नोड जो जो नोड उसने दिया वो एंड की नोड हो या फिर मिडिल वाली नोड हो। तो एक एक करके देखते हैं। पहले मान लीजिए यहाँ पर सी उसने दिया, सी है इसका डाटा, यहाँ पर बी है, यहाँ पर ए है और यहाँ पर डी है। वो कह रहा है सी को फाइंड आउट करो, ठीक है, सी को डिलीट करना है आपको। तो मैंने क्या किया, पहले पहले टेम्प किसको पॉइंट आउट करेगा, स्टार्टिंग को, और यहाँ पर वाइल टेम्प का data is not equal to x, यहाँ पर एक्स के बराबर नहीं है तो क्या होगा, P T R, P T R को पी से डोनेट कर रहा हूँ मैं, पी किसको पॉइंट आउट करेगा, हेड को पॉइंट आउट करेगा, फिर इंक्रीज हो जाएगी टेम्प की वैल्यू, फिर से क्या होगा, कंडीशन चेक होगी, ट्रू हो जाएगी, तो फिर से पी टी आर इसको पॉइंट आउट करने लग जाएगा, फिर टेम्प की वैल्यू बढ़ जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी, फिर यहाँ कंडीशन क्या हो जाएगी, यहाँ पर इस केस में कंडीशन क्या हो जाएगी, फॉल्स। जैसी कंडीशन फॉल्स होगी तो इसके बाहर आ जाएगा। अगर फॉल्स होगी कंडीशन तो इसका मतलब क्या है कि मुझे यहाँ पर जो नोड है मेरी मिल चुकी है। अब देखिए इसमें भी दो केस बनते हैं। अगर मान लीजिए सी हमारी आखिरी नोड होती है तो मुझे क्या करना है, उससे पहले जो नोड है, मतलब हमारी जो बी जो नोड है उसके नेक्स्ट को नल करना पड़ेगा। अगर ऐसा नहीं होता है, मतलब मिडिल की नोड है, तो उस केस में मुझे क्या करना पड़ेगा, बी किसको पॉइंट आउट करेगा, यहाँ पर डी को पॉइंट आउट करेगा, मतलब जिसको सी पॉइंट आउट कर रहा था उसको फिर बी पॉइंट आउट करेगा, ठीक है। और डी का जो प्रीवियस है वो भी मेरे को यहाँ पर बी में पॉइंट आउट कराना पड़ेगा, ठीक है। दो केसेस बनेंगे यहाँ पर। तो यहाँ पर आ जाऊँगा वाइल के बाहर, वाइल के बाहर आने तक मुझे क्या मिल जाएगा, मेरा जो वेरिएबल है, ठीक है, जो यूजर ने पास किया वो मुझे मिल जाएगा, वो टी में सेव हो जाएगा, मतलब टेम्प में सेव हो जाएगा हमारा। और पीटीआर क्या करेगा, उससे पहले वाली नोड को पॉइंट आउट करेगा। अब मैं क्या करूँगा, P T R dot N ref, P T R का जो नेक्स्ट होगा वो किसके बराबर हो जाएगा। अगर देखिए, अगर हमारा एम टी भी होता है, अगर हमारा जो नोड है वो आखिरी नोड भी होती है, तो सी का नेक्स्ट और बी का नेक्स्ट सेम है। और यहाँ पर भी देखिए ऊपर वाले केस में जो सी का नेक्स्ट है और बी का नेक्स्ट है सेम है, तो यहाँ पर पीटीआर का N reference is equal to हो जाएगा टेम्प के एन रेफरेंस के बराबर, दोनों ही केस में सेम है क्योंकि।
ठीक है। अब मुझे क्या करना है, अब मुझे यहाँ पर सेकंड वाले केस में जिसमें हमारी नोड एंड वाली हो रही थी, उस वाले केस में क्या था कि सिर्फ एक ही काम कराना था पड़ता, बी को, बी का जो नेक्स्ट था उसको नल पॉइंटर कराना था। लेकिन यहाँ पर एक काम एक्स्ट्रा पड़ रहा है हमारा ऊपर वाले केस में, कौन सा, कि डी का जो प्रीवियस है वो बी को पॉइंट आउट कर रहा है। तो मैं चेक करा लूँगा, अगर इफ, इफ टेम्प के जो एन रेफरेंस है उसकी वैल्यू अगर नन होती है तो उस केस में मैं क्या करूँगा, सिंपली रिटर्न कर दूंगा, ठीक है। रिटर्न क्यों कर दूंगा, क्योंकि एक ही काम करना था, क्योंकि टेम्प का रेफरेंस नन कब होगा, टेम्प क्या है, सी, सी का रेफरेंस नन हो गया, इसका मतलब क्या वो आखिरी नोड थी, बस एक ही काम करना था, तो यहाँ पर रिटर्न कर दूंगा। अगर ऐसा नहीं होता है, ठीक है, ये कंडीशन फॉल्स हो जाती है, तो क्या होगा, सिंपली इसके बाहर आ गया P T R dot N reference, P T R का एन रेफरेंस मतलब पी टी आर का जो नेक्स्ट था मतलब डी था, उसका जो प्रीवियस था, उसका जो पी रेफ था वो किसके बराबर हो जाएगा, पी टी आर के बराबर हो जाएगा। अब देखिए इसको हम लोग कॉल करवा लेते हैं, एंड था हमारा, तो यहाँ लिखूंगा O B J one dot, अब हमें क्या करना है, delete specific node, specific node, specific node में मुझे क्या वैल्यू डालनी है, मैं कोई भी स्पेसिफिक, स्पेसिफिक नोड देता हूँ, पहले देता हूँ कि स्टार्टिंग की वैल्यू, पहले देता हूँ ट्वेंटी, ठीक है, और इसको रन कराता हूँ। अभी एक ही वैल्यू ऐड है तो एक ही वैल्यू डिलीट होगी, तो लिंक लिस्ट एम्प्टी लिखा हुआ आ गया। मान लीजिए दो नोड हैं ट्वेंटी और टू हंड्रेड, तो कौन सी डिलीट कर रहे हैं, ट्वेंटी वाली डिलीट कर रहा हूँ, ठीक है। तो देखिए node is not found, node is not found क्यों कह रहा होगा ये, sorry delete end, delete end से कह रहा है ये, डिलीट एंड की वजह से इसको हटा देंगे, तभी मेरे को ऐसा क्यों आ रहा है। इसको रन किया मैंने तो यहाँ पर देखिए टू हंड्रेड, क्योंकि टू ट्वेंटी डिलीट हो गया और link list in reverse order two hundred ही आया, ठीक है। अगर यहाँ पर सिर्फ एक ही नोड होती है, क्योंकि इससे पहले वाला केस को मैं गिन नहीं रहा हूँ जो मैंने किया था, इसको मैं रन करता हूँ दोबारा से, तो यहाँ पर देखिए क्या होगा, link list is empty, link list is empty लिखा हुआ आ रहा है, ठीक है। अब मैं यहाँ पर दो तीन वैल्यू और ऐड करा लेता हूँ, ऐड करा ली, बिफोर आफ्टर ऐड ये भी ऐड करा लेते हैं, ऐड ही तो हो रहा है इससे, ठीक है। अब मैं यहाँ पर क्या चाहता हूँ कि हमारी जो एंड वाली नोड है वो डिलीट हो जाए। एंड में नोड कौन सी ऐड हो रही है, सबसे पहले मैं इसी को कमेंट कर लेता हूँ, ऐसा करता हूँ, और यहाँ पर लिंक लिस्ट लिख के दिखाता हूँ क्या लिखी हुई है, ताकि मुझे पता चल जाए कि एंड की नोड कौन सी है। एंड में नोड है हमारी ट्वेंटी, तो यहाँ पर ट्वेंटी को डिलीट तो मैंने कर दिया था, एक और बार कर लेते हैं ट्वेंटी को डिलीट, ठीक है, एंड से डिलीट हो गया। अब देखिए टू ट्वेंटी डिलीट हो गया। अब स्टार्टिंग में नोड है टू थाउजेंड, अब टू थाउजेंड को डिलीट करूँगा, स्टार्टिंग से एंड से और मिडिल से तीनों से ऐड करके दिखाते हैं। देखिए रिवर्स ऑर्डर में बिल्कुल परफेक्टली प्रिंट होकर आ रहा है, तो स्टार्टिंग में टू थाउजेंड भी डिलीट, डिलीट हो गया। अब क्या करना है, अब मिडिल में से कोई भी वैल्यू उठा लेंगे, मिडिल में हमारी वैल्यू आ जाएगी टू हंड्रेड, मान लीजिए टू हंड्रेड को डिलीट कर रहा हूँ।
तो 200 भी डिलीट हो गया और रिवर्स ऑर्डर में भी परफेक्टली लिखा हुआ आ रहा है। तो इस तरीके से आप लोग क्या कर सकते हैं, नोड को डिलीट कर सकते हैं किसी भी स्पेसिफिक लोकेशन से।
यहाँ पर मैं छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे करना चाहूँगा, हमारा एक दूसरा चैनल भी है CS Geeks 2.0, जहाँ पर हम आपके गेट के रिलेटेड सब्जेक्ट जो सी एस सी में पूछे जाते हैं वो वहाँ पर कवर करते हैं। तो अगर आपको सी एस सी के सब्जेक्ट्स पढ़ने में इंटरेस्ट है, जैसे डाटा स्ट्रक्चर हो गया, एल्गोरिदम हो गया, सी हो गया, डाटाबेस हो गया, ठीक है, कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन हो गया, ठीक है, ऑपरेटिंग सिस्टम हो गया, वहाँ पर डिटेल में हम लोग वहाँ पर पढ़ा रहे हैं। और साथ ही साथ हम लोग आपके वहाँ पर गेट के क्वेश्चन भी सॉल्व करवा रहे हैं आपको, ताकि आपको और डिटेल में अच्छे से आपकी तैयारी हो सके और इंटरव्यू के लिए आप अच्छे से प्रिपेयर हो सकें। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और यहाँ पर आपको आई बटन पे भी फ्लैश हो रहा होगा, उस पर जाके आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही रखेंगे। Thank you watching, good bye, take care.